कर दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त रदीप कमार बांगडे आपका इस-करकरम में स्वागत है जिस-क दोस्तों आपकी फर्माइश को आपकी नाम पूरी करेंगे आज मैं आपकी को कौन-कौन से भीमारिया होती नहीं है, कौन-कौन से भीमारिया रोकी जा सकती है, संपून जानकारी दूँगा दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, तो आप से रोज है कि आप इसे लाइक करें, रेट कलर का बटन है, उसे दबा कर आप सबस्क्राइ कि आप मेरे चैनल को ध्यान से सुन रहे हैं, देख रहे हैं, दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंदाय तो आपने दोस्तों में जरूर शेयर करें, ताकि आपके दोस्त लोगभी इस वीडियो से लाब उठा सकें, दोस्तों, आज मैं आपको बताऊँगा, तैरने के फायदे घटाना है वजन है। तो क्या करें। सबसे पहले तो तैरने की वजह से हमारे श्रीर में है कैल्रीज कम हूज जाती है। सिद्धा संबाइं इस लिए जब हमारे काल्री कम होती है हमारा वजन भी उसी के साथ कम हो जाता है तो बिना किसी वियाम की मेहनत के हम तैरने के मज़े के साथ-साथ अपना वजन भी घमा जो है कम कर सकते हैं दोस्तों अगर आप वजन कम करने की सुच रहे तो तैरना चालू कर दें निश्यत रूप से आपका वजन कम हो जाएगा ग्यारिंटेट है आप वजन जाएगा तो आप अगर वजन कम कर रहे हैं और अगर करने की इच्छा रख रहे हैं तो तैरना बेस्ट एक्सेसाइज है दोस्तों हड्यों की शक्ति के लिए अक्सर देखा जाता है कि बढ़ती उम्र के साथ शरीर की हड्यां कांजोर पड़ जाती है खास करके औरतों की इ इन माताओं बेनों के हाथ पेरों में दर्द देना चालू हो गया है वो तैरना चालू करते हैं इससे यह होगा कि हाथ पेर की हड्यां मजबूत हो जाएगी तैरने से और कई दूसरे वयामों करने से हड्यां कमजोर होने से बच जाएगी और जोडों के दर्द में भी रहत चालू कर दें फिर दे की सुरक्षा के लिए तैना उन लोगों के लिए काफी फायदे मन साबित हुआ है जिने अलग अलग प्रकार के दिल के रोग है जिदि आपको लगे कि रोज के वैयाम से आप ठक जाएंगे तो तैना आपका इलाज है अगर आप तैरते हैं तो बहुत जली जो है आपको हाट से सम्मद्द को बिमारी वो भी ठीक हो जाएगी और अगर नहीं है तो वो कभी नहीं होगी बहुत से रिसर्च और स्टडी से इस बात का प्रवारण मिला है कि तैरना हमारे दिल के रिए बहुत फाइदे मन्द और उप्योगी होता है बच्चों को सिलेबरी पाल्सी से दूर रखें जिहां सेल्बरेल पाल्सी एक ऐसा रोगए जो बच्चों के चलने फिनने के तक तो काफी दिक्कत देता है घर पर किये गए वैयाम ऐसे बच्चों के लिए अच्छे होते हैं लेकिन तैरने से बच्चे मौज मस्ची के संग अपनी सेहत भी बनाते हैं इससे उनके मन पर अपने रोग को लेकर नकारात्मा भाव भी दूर रहता है बेहतरी फ्लेक्सिबिलेटी के लिए क्या करें जिया फ्लेक्सिबिलेटी के लिए अगर आप चाते हैं कि आपको बता चुका हूं कि तैरने से हमारे श्रीर के जोड मश्बुत होती है इस मजबुति के कारएं, हमारे शरीर बहुत फ्लैकसिबल हो जाता है, तो अगर आप चारें कि अपने बाडी को फ्लैकसिबल करें, तो तैरिये, कोई exercise करनी क जरुष नहीं है, खाली एक ऐसी exercise है वो तैरना, अगर आप तैरना चालो करते हैं, तैरते हैं, तो अपने आप सब्सक्राइब बापस आजाएगी बनी रहेगी और सुध्रिड होगी सेड़ी की अच्छी कोडिनेशन जेहां दोसे तरी के साथ अगर अच्छा कोडिनेशन करना है तो कैसे करें इसकी लिए आप कुछ जो है तैरना बहुत जरूरी है तैरने के लिए हमारे हाथ पैर और सिर के बीच एक अच्छा सामान्यत की जरूरत पढ़ती है सामानतर की जरूरत पढ़ती है तैरने हमारे शेरियर में एक तरह का नियंतर्ण और कोडिनेशन पाया जाता है जिसे कोडिनेशन मजबूत हो जाती है कोडिनेशन बहुत जरूरी है दोस्तों जब हमारे हाथ सर पैर जब इनका कोडिनेशन नहीं हो पाता है तो कभी कभी देखा होगा कि जो है वो बिना कोडिनेशन के हाथ कभी इदर चला जाता है कभी पैर और अगर जाना जड़ा आप जितना तैर सकते हो अतना अच्छा है लेकिन रो जाना दस मिट तो ज़रूर तो जो है आप तैरिये अस्थमा के लाज में बहुत फायदे मन्द है अस्थमा एक ऐसी बिमारी है जिससे लोगों को सास लेने में तकलीब होती है बहुत रिसर्च के बात ये थाबित हुआ है कि घर पर किये गए वयाम से ज्यादा तैरना इन रोग्यों के लिए अच्छा इलाज है जहां जो तैरना जानते हैं उनके लिए तैरना चाहिए अस्थमा के मरीजों को कोशिश करें कि मुझारा ज्यादा तैरे जब मौका मिले तब तब तैर ले नहाना नहीं है तैरना है स्विंग करना है आपको बहतरी नीन के लिए अगर आप नीन नहीं आती है परशान है क्यों नीन नहीं आती तो तैरने से हमारी नीन पर भी अच्छा प्रभाव पड़ता है तैरना एक बहुत ही अच्छा वैयाम पाया गया है जो पानी में करने की कारण हमें कुछ समय में ठका देता है इसलिए क्योंकि तैरते समय हमारा पूरा शहरी एक साथ काम करता है और इस ठकान के बाद आपको अच्छी नींद प्राप्त होगी यह निश्चित रूप से चावित हो चुका है अध्यना से पता चल चुका है तो अगर आप चाहते हैं बहतरी नींद तो तैरना चालू कर दें तैरे जिट्टा हो सके उत्ता तैरे कम से कम दस मिट जरूर तैरने दोस्तों forbidden बहतरीन मान्सिक्षित मान्सिक रोग कुछ ऐसा होता है जिने किनी भी हालाट में नजरانदाद नहीं किया जा सकता रिसर्श ने बताया है कि लोग को तैरने से काफी फाइदा होता है और उनका मन 충분 काफी शकारातमक चाता है तो मान्सिक्षित बनाना चाहते हो तो तो ऱयर तेरे उत्राई काफी है एजिंग में समय लगना जियां रिसर्च से पता चलता है कि तैरने से हम जवान नजर आते हैं यह इसलिए होता है क्योंकि तैरने से हमारी मन इस्तिती बदर जाती है और हम खुश नजर आते हैं इस कारण से टेंशन हमसे दूर रहती है और एजिंग के रफ़तार भी कम हो जाती है तो दोस्तों यह तो थे कुछ फायदे अब मैं आपको कुछ ऐसी चीज़े बता हुआ कि तैरने से जो है वैयाम और तरीके जिस किस तरीके से तैरा जा सकता है वो मैं आपको बता देता हूँ पहला तरीका होता है फ्री स्टाइल यदि आपको तैरना अब यह भी सीखा है तो यह आपके लिए है इसमें फास्ट स्टोक पाये जाते हैं आपका चेहरा नीची की तरफ और हाथ सिर के उपर सबसे पहले आप अपने दाय कंदे को उपर उठाते हुए और पानी को पीछे धका वारते हुए एक पूरा राउंड बनाकर फिर वहीं पोजिशन में आ जाए और बाय हाथ उसी फ्रिश टायल जो पसर करते हैं बैक स्ट्रॉक अपने पीट को पानी पर रखे हुए आपको अपने दायने हाथ को पीछे की तरफ एक राउंड बनाते हुए फिर से पानी में उसी पोजिशन में वापस लाना है और तुरुंत बाद यही चीज आपको बाय हाथ से करनी है आप पानी को इस तरह पीछे धकेलना है कि आप आगे बढ़ सकें दोस्तों टैरला जो है फ्री स्टैल टैरला तो आप सीख सकते हैं बहुत ही आसान होता है लेकिन बाकी जो जैसे कि मैं भी बैक स्ट्रॉक के बारे में बता रहा था तो यह सब जो है आप किसी कोश के माध् करना जो है वह जो है आप कोश से सिखें बहुत फाइदा रहेगा फ्रीश्टैल आप खुद सिख सकते हैं तीसरा है ब्रेस्टो स्ट्रोक यहां आपको अपने चेहरा पानी की तरफ रखना है जहां आपके हाथ आपके सिर के उपर रहेंगे और पूरे शरीद एकदम फ्लै वहीं दोराना है साइड स्ट्रोक यहां आपको अपने दायनी तरफ तैरना है इस तरह से तैरने से आपके दाय हाथ सिर से उपर रहेगा और दोनों पैर साथ रखते हुए आपको सिर को टेडा करते हुए आपको दूसरी ओर देखना है अब कैसी की तरह पैर को चलाते के लिए कुछ टिप्स में आपको बता देता हूं फटाफट आखों की सुरक्षा के लिए चैश्मा जरूर पहने यदि आपको इसके आदत ना हो तो पानी में उतरने के गंटा पहले ही आप इसे पहन सकते हैं तरने के लिए अत्यांत अभ्याद ध्यान लगन के जरुत होती ह कि मदद से आप आसानी से पानी पर पहर मार सकते हैं इससे आपके एकल को फ्लक्सिमेल्टी भी बड़ती और के इयर फ्लक्ससे आपको पानी के कानCal में जाने के परशानी महसूस नहीं होगी जिन लोगों को Scientists टहन में काफी अन्भॉर है उन लोगों के साथ बाचित करने से भी आपको फायदा होगा जहां lifeguard मौजूद हो उधर ही तैने में सावधानी होती है पानी में उतरने से पहले आपको जोड़क को वायाम देना भी बहुत फायदा मन्द होता है तैने से पहले पाणी पानी आवशक है पानी पीना आवशक है जरूरत से ज्यादा तैरना हानी का रखो सकता है तो दोस्तों ये थे कुछ टिप्स उम्मित करता हूं दोस्तों आपको मैंने जो जानकारी दिये वो ज़रूर अच्छी लगी होगी विसे के साथ अपने दोस्त परदीप कुमार भाग कि दोस्तों दोस्तों जोस्तों इंड कर दोस्तृ सुटब जिवर भागी के साथ उन्मित परदीप